Hello everyone, this is professor M H और आज हम लोग डिस्कस करेंगे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कंटिन्यूएशन में है ऑडिट Evidence का। लास्ट टाइम हम लोग ने देखा था ऑडिट Evidence. ऑडिट Evidence क्या होता है, ऑडिट Evidence के क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं वो हम लोग ने देखा था। आज हम लोग देखेंगे कि ऑडिट Evidence लेने के लिए कौन-कौन सी टेक्निक यूज होती है। तो ऑडिट Evidence क्या होता है, इसका एक लाइन में अगर रिकैप करें, जब Auditor को अपनी ओपिनियन एक्सप्रेस करनी होती है फाइनेंशियल स्टेटमेंट पर, जब Auditor को अपनी ओपिनियन एक्सप्रेस करनी होती है फाइनेंशियल स्टेटमेंट पर, तो उसको ऑडिट Evidence की ज़रूरत होती है। That is called audit evidence. ठीक है, उसके बाद हम लोग ने कैरेक्टरिस्टिक्स देखा था। अब देखेंगे कौन-कौन सी टेक्निक से हम लोग ऑडिट Evidence ऑब्टेन कर सकते हैं। तो as a auditor, as a CA, अगर आप ऑडिट कर रहे हो और आपको Evidence चाहिए, सबूत चाहिए कि मैं अपनी ओपिनियन किस बेस पे रखूं, तो वो सबूत आप कैसे ऑब्टेन करेंगे। तो इसमें बहुत सारी टेक्निक है। Let's start with first technique is inspection. तो इंस्पेक्शन करके, चेकिंग करके आप ऑडिट Evidence ऑब्टेन कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे आपको कहा गया या आपने कंपनी के रिकॉर्ड में देखा क्लोजिंग स्टॉक, समझो कंप्यूटर, अ, लैपटॉप वाली कंपनी है तो लैपटॉप है 1 lakh laptop in the godown, तो आपको चेक करना पड़ेगा, इंस्पेक्ट करना पड़ेगा कि भाई उसका गोडाउन है भी कि नहीं है। गोडाउन है तो उसके अंदर 1 लाख इन्वेंट्री है भी है कि नहीं है। That is called inspection. तो ऑडिट Evidence लेने के लिए पहला जो टेक्निक है Auditor का, वो करता है इंस्पेक्ट करता है, चेक करता है कि भाई आप जो बोल रहे हो वो ट्रू है भी कि नहीं है, राइट। तो इंस्पेक्शन मतलब चेकिंग, चेक करना कि एक्चुअल में वो चीज़ एग्जिस्ट करती है या नहीं करती है। सेकेंड टेक्निक जो है वो है ऑब्जर्वेशन। ऑब्जर्वेशन में क्या होता है, जो Auditor होता है वो ऑब्जर्व करता है। ऑब्जर्व मतलब आपने देखा होगा कि आप लोग लेक्चर में बैठते हो या लेक्चर में जाते हो, ऑफलाइन लेक्चर या ऑनलाइन लेक्चर, या आप बैठते हो तो आप समझने की कोशिश करते हो, तो आप ऑब्जर्व करते हो कि सामने वाला क्या पढ़ा रहा है, क्या टॉपिक चल रहा है। That is called observation. तो अगर कोई प्रोफेसर है, अभी जैसे मैं अभी यहाँ पे लेक्चर ले रहा हूँ audit techniques to obtain audit evidence, तो आप लोग सुनोगे तो आप बीच-बीच में नहीं बोलोगे, आप ऑब्जर्व करेंगे कि सर क्या पढ़ा रहे हैं, अच्छा सर ने इस तरीके से पढ़ा है, अच्छा ये इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ा है, ओके। तो ऑब्जर्व करते हो आप। तो ऑब्जर्व में क्या होता है कि ऑडिट Evidence कैसे मिलता है कि जिसने भी जो दूसरा काम कर रहा है उसके काम को आप ऑब्जर्व करो, ये बराबर कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अगर कर रहा है तो किस एंगल से कर रहा है, इंटरनल कंट्रोल के हिसाब से है कि नहीं है, कंपनी के पॉलिसी के हिसाब से है कि नहीं है, that observation you have to make. तो as a auditor audit evidence लेना है तो इंस्पेक्ट करो, चेक करो, ऑब्जर्व भी कर सकते हो जिससे भी आपको evidence मिल सकते हैं और अपनी ओपिनियन आप एक्सप्रेस कर सकते हो। आई बात समझ में? यस और नो? थर्ड है एक्सटर्नल कंफर्मेशन। आपको evidence सबूत कहाँ से मिलेंगे? एक्सटर्नल। आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट, कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट में लिखा है amount 1 crore rupees of goods sold to mister X. अब 1 करोड़ का गुड्स उसने सेल किया है कंपनी ने, तो आप कंफर्म करो, श्योरिटी लो अदर पीपल से कि भाई आपको 1 करोड़ का सेल हुआ है कि नहीं हुआ है। अगर किसी से माल मंगाया आपने, 1-2 करोड़ का माल मंगाया है सप्लायर से, तो सप्लायर से बात करो और श्योरिटी लो और कंफर्मेशन लो कि भाई सामने वाले ने 1 करोड़ का माल भेजा है कि नहीं भेजा है। That is called external confirmation. तो आप खर्चा ज़्यादा नहीं दिखा सकते, क्योंकि खर्चा ज़्यादा दिखाना है तो Auditor बाहर वाले से कंफर्म कर लेगा कि भाई ये सही है कि गलत है। That is called external confirmation. तो ऑडिट evidence चाहिए तो आप बाहर वाले से पूछ के उस इंफॉर्मेशन की श्योरिटी ले सकते हो, उसको कंफर्म कर सकते हो और वो evidence आप यूज़ कर सकते हो अपनी ओपिनियन को एक्सप्रेस करने के लिए। नेक्स्ट है recalculation, calculate to check the accuracy. अब ये क्या होता है, रिकैलकुलेट कैसे करते हैं? तो आपने डेप्रीशिएशन शो किया, ठीक है, डेप्रीशिएशन आपने शो किया 1 करोड़ का, तो आपके पास एसेट भी उतने होने चाहिए। अब ये 1 करोड़ आया कैसे? तो आपने कहा 10%, कंपनी वाले ने कहा कि भाई हमने 10% कैलकुलेट किया, तो आप क्या करते हो, रिकैलकुलेट करके देखते हो भाई 10% जितने भी एसेट हैं उसके ऊपर 10% कैलकुलेट करके देखो कि भाई 1 करोड़ आता है कि नहीं आता। नहीं आता है तो you have to address this issue, बताना पड़ेगा कि भाई ये प्रॉब्लम है, 10% बोल के आप 12% कर रहे हो, 10% बोल के आप 15% कर रहे हो, that should not be done, ऐसा नहीं होना चाहिए। आई बात समझ में? तो रिकैलकुलेट करता है तो कंपनी वाले अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कोई भी कैलकुलेशन किया, आप उसको रिकैलकुलेट करके उसकी एक्यूरेसी चेक करते कि बराबर है कि नहीं है। इस तरीके से भी evidence मिलता है। फिर नेक्स्ट है रीपरफॉर्मेंस। रीपरफॉर्मेंस मतलब सामने वाले ने कुछ काम किया तो आपको उसके ऊपर भरोसा नहीं, भरोसा रहता है लेकिन तो भी आप अपने आप को श्योर करते हो, कंफर्म करते हो कि भाई वो बराबर है कि नहीं। तो क्या करने का, जैसे बी आर एस एग्जाम्पल दिया है, बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट है, कस्टमर का एजिंग शेड्यूल बनाना होता है। ये क्या होता है, बी आर एस होता है बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट, मतलब बैंक में कितना पैसा आया, कितना पैसा गया, आने वाला कितना है, जाने वाला कितना है, उसको कैलकुलेट करके देखो। क्योंकि अगर आपने बी आर एस बराबर नहीं बताया तो आपके बैंक अकाउंट में प्रॉपरली आपका अमाउंट जो रिफ्लेक्ट कर रहा है उससे आपको प्रॉब्लम हो सकती है। किस तरीके से हो सकती है कि जैसे आपने बी आर एस नहीं बनाया या प्रॉपरली नहीं बनाया और बी आर एस के हिसाब से आपका जो बैंक बैलेंस दिख रहा है 1 करोड़, लेकिन आपने बीआरएस बनाने में कुछ ऐसे, अ, एंट्री थी जो आपने मिस कर दी, जिसकी वजह से था कि अगले दिन आज बीआरएस बनाया, नेक्स्ट डे 80 लाख के चेक इश्यू हुए हैं जो हम लोग को पता ही नहीं था। तो इन शॉर्ट आज तो 1 करोड़ आपके अकाउंट में दिख रहा है, लेकिन कल वो 80 लाख रुपया चला जाएगा तो 20 लाख ही बचेगा। तो रीपरफॉर्म करो, बीआरएस का रीपरफॉर्म करो कि भाई बराबर बनाया कि नहीं बनाया। फिर कस्टमर का एजिंग होता है, एजिंग मतलब कौन सा कस्टमर 15 दिन से ज़्यादा हो गया, कौन से कस्टमर ने पैसा 1 महीने से ज़्यादा हो गया अभी तक नहीं दिया, कौन से कस्टमर 2 महीने से ज़्यादा हो गया पैसा नहीं दिया, कौन से कस्टमर 3 महीने से ज़्यादा पैसा नहीं दिया, पै-, 3 महीना हो गया पैसा नहीं दिया, वो सबका आप एजिंग निकालते हो कि कितना टाइम हो गया कस्टमर से पैसा नहीं आया। तो ये रीपरफॉर्म करते हो कि आपने कंपनी ने एज ए कंपनी आपने बराबर किया है कि नहीं किया है, ठीक है। नेक्स्ट दिया है एनालिटिकल प्रोसीजर। एनालिटिकल प्रोसीजर क्या होता है कि भाई हमें ऑडिट Evidence चाहिए, आप क्या स्टेप फॉलो करते हो, कौन सा स्टेप पहले फॉलो करते हो। तो सिस्टमेटिक स्टेप बाय स्टेप आपको फॉलो करना है और फाइंड आउट करना है इंटर रिलेशनशिप। तो समझो आप किसी बैंक के ऑडिट पे गए, तो बैंक के ऑडिट पे गए, आपने देखा कि कोई भी बंदा, कोई कंपनी वाला अगर चेक डिपॉजिट करता है वो 2 दिन में रिफ्लेक्ट होता है, लेकिन आपके बैंक में 4 दिन लग रहे हैं। तो आप ये फाइंड आउट करोगे यार 4 डेज क्यों लग रहा है। आप स्टेप बाय स्टेप उस प्रोसीजर को फॉलो करोगे, एनालाइज करोगे वो प्रोसीजर को कि भाई 2 दिन के बजाय 4 दिन क्यों लग रहे हैं, और उसमें जो भी प्रॉब्लम आएगा आप उसका Evidence ऑब्टेन करोगे और मैनेजमेंट को रिपोर्ट करोगे। That is called analytical procedure. तो एनालिटिकल प्रोसीजर का मतलब क्या होता है, आप एनालाइज करते हो प्रोसीजर को, जो चीज़ आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हो उसको एनालाइज करते हो और फिर फाइंड आउट करते हो इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है, उसका Evidence आप कलेक्ट करते हो। आई बात समझ में? तो इस तरीके से ये ऑडिट Evidence मिलता है। इंक्वायरी, अब ये इंक्वायरी कुछ इस तरीके से एक्सटर्नल कंफर्मेशन से मिलता जुलता है, लेकिन दोनों अलग है। एक्सटर्नल कंफर्मेशन मतलब you are confirming yourself कि ये हो चुका है कि होने वाला हो गया है, that is confirmation. Inquiry मतलब you are just seeking the information. अब जैसे आप लोग दुबई के लिए ट्रेवल करने वाले हो, ठीक है, दुबई के लिए ट्रेवल करने वाले हो तो आप वेबसाइट पे जाके इंक्वायरी करते हो कि टिकट अवेलेबल है कि नहीं है, टिकट अवेलेबल है कि नहीं है, that is inquiry. लेकिन आपने टिकट ऑलरेडी निकाल दिया, लेकिन कोविड चालू है, कोविड की वजह से फ्लाइट कैंसिल हो सकती है, तो आप कंफर्म करते हो कॉल करके या नेट पे जाके कि भाई मेरा टिकट अभी भी वैलिड है कि नहीं है या कैंसिल हो गया। तो ये होती है इंक्वायरी। इंक्वायरी मतलब सीकिंग इंफॉर्मेशन, वो चीज़ आप यूज कर भी सकते हो नहीं भी कर सकते हो, that is, uh, inquiry. तो ये कुछ टेक्निक्स हैं जिससे जो Auditor है ऑडिट करता है उसको क्या मिलता है, Evidence मिलता है। क्या मिलता है, सबूत मिलते हैं, Evidence मिलते हैं, और उस बेसिस पे वो अपनी क्या करता है, ओपिनियन को एक्सप्रेस करता है। आई बात समझ में? तो these are the techniques to obtain audit Evidence. सबको समझ में आया? यस और नो? कुछ डाउट है?
ओके, तो गो थ्रू it, कुछ डाउट आएगा तो please comment and please like and subscribe for more videos. Thank you.